आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
Thana Sikandra सेक्टर 16 में नमकीन कारोबारी से हुई लूट मामले में पुलिस मुकदमा लिख अलग अलग बिंदुओं पर जांच पड़ताल कर रही है। बदमाशों को पकड़ने के लिए कई टीमों का गठन किया गया है।
Thana Sikandra आवास विकास कॉलोनी सेक्टर 16 में नमकीन कारोबारी से हुई लूट के मामले में अलग अलग बिंदुओं पर जांच पड़ताल कर असलियत जानने की कोशिश की जा रही है। एसपी सिटी विकास कुमार का कहना है कि बैंक की स्लिप भरते समय आए बदमाश एक लाख इकहत्तर हजार चार सौ रुपये लूट कर ले गए थे। इस मामले में तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज कर पुलिस बदमाशों की तलाश कर रही है।
ये कल सिकंदरा थाना क्षेत्र में एक मामला प्रकाश में आया जिसमें कि एक नमकीन व्यापारी के यहाँ लूट की सूचना दर्ज कराई गई है। उनके द्वारा बताया गया है कि उनके पास से एक लाख इकहत्तर हज़ार रुपये लूट कर कुछ लोग भाग गए हैं। पूरे मामले की छानबीन की जा रही है और पुलिस की टीमें बना दी गई हैं जो विभिन्न पहलुओं पर कार्य कर रही हैं। जल्द से जल्द इसका खुलासा किया जाएगा और जो भी दोषी होंगे उनको सज़ा दिलवाई जाएगी।
आवास विकास कॉलोनी में दिन दहाड़े नमकीन कारोबारी के साथ लूट की वारदात को अंजाम देने वाले बदमाशों को तलाशने के लिए पुलिस सीसीटीवी कैमरों को खंगाल रही है, लेकिन फिलहाल पुलिस के हाथ खाली हैं। कारोबारी पुनीत अग्रवाल के मोबाइल की कॉल डिटेल भी निकलवाई जा रही है, जिससे हकीकत सामने आ सके। एसपी सिटी का कहना है कि बदमाशों का पता लगाने के लिए कई टीमों का गठन किया गया है। सेक्टर छह सी आवास विकास कॉलोनी के रहने वाले पुनीत सी की सेक्टर 16 में नमकीन का गोदाम है। पुनीत अग्रवाल बैंक में रकम जमा करने के लिए स्लिप भर रहे थे। उसी दौरान बदमाशों ने धावा बोल दिया और नकदी लूटकर भाग गए। ऐसा बताया गया है कि दो बदमाशों ने बांध दिया था, एक बदमाश पहरेदारी कर रहा था। पुलिस अधिकारियों का कहना है कि जल्द वारदात का खुलासा हो जाएगा। कब तक होता है ये देखना होगा। Umesh Sharma, Sea News Agra.